उत्रप्रदेस सरकार सरकार्य इस्पतालों को बहतर बनाने के साथ साथ मरीजों को बहतर चुकित्सा सुविधावी उपलब्द करा रही है मरीजों को अपना इलाज कराने और जाज के लिए भटकना ना पड़े इसके लिए जिलास पताल औरसला में सिटी स्कैन मशीन को इस्थापित किया गया है जिसका उदगाटन डिप्टी सीयम ब्रिजेस पाठक ने लखनव से ऑनलाइन किया जिलास पताल में लगाई गई सिटी स्कैन की सुविधा मरीजों को निशुलक उपलब्द रहेगी यूएच एम अस्पताल के निदेशक डाक्टर शोसिल प्रकास ने बताया कि पीपी मॉडल के तहत सिटी स्कैन मसीन को इस्थापित किया गया है जिलास पताल में भरती मरीजों के लिए यह सुविधा पूरे तरीके से निशुलक रहेगी अगर किसी मरीजों को रात में इमर्जनसी पड़ती है तब भी यह सुविधा उसको दी जाएगी UHM अस्पताल के कारबाहक CMS डक्टर शेलन तिबारी ने बताया कि यहाँ पर पहले एक CT स्कैन मशीन लगी थी लेकिन वह काफी समय से खराब पड़ी थी जिसकी बज़ा से मरीजों को पैसा खर्च करके CT स्कैन कराना पड़ता था और अब नई आधुनिक तरीके की CT स्कैन मशीन लगने से मरीजों को भटकना नहीं पड़ेगा उनको यही पर निशूर के स्कैन की सुविधा मिलती रहेगी जो हमारे अफ्ताल के मरीज हैं हमारे OPD से यह हमारे अध्मेट से उन्हीं के लिए पर नादा से यह CT स्कैन की मशीन औरसला होस्पिटल में PPP मोड पर सरकार द्वारा उपलब्द कराई गई है यह एक बहुत बड़ी सुविधा है जो कानपुर की जंता के लिए उपलब्द हुई है इस CT स्कैन मशीन से सुवह 8 बज़े से 6 बज़े तक पेशन्ट को सुवधा दी जाएगी CT स्कैन किया जाएगा 32 स्लाइस की यह मशीन है अच्छी गुणवत्ता उचुणवत्ता की मशीन है यह और इस मशीन से हम 8 से बज़े से 6 बज़े तक CT स्कैन करने की सुवधा पुदान करेंगे और आकस्मिक तक इस सिती में किसी भी समय यह CT स्कैन मशीन पेशन्ट को सुवधा देगी इसकी रिपोर्टिंग टेली मेडिसन बेसिस पर है और रिपोर्टिंग 6 घंटे बाद मरीज को प्राफ्ट हो जाएगी मेडिको लिगल के केस में हम इसकी रिवस्ता करेंगे कि रिपोर्ट जो है हमारे चिकेसक के द्वारा या हमारे डेडियलोजिस्ट के द्वारा भी उपलच कराई जा सके कृष्टना डाइगनोस्टिक पोने की ये मशीन है और ये दमनिशुल प्रिशुदा है जो यहां कानपुर के मरीजों को दी जाएगी